गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। अगर हम बात करें इस वीडियो की तो फ्रेंड्स हम ये वीडियो आपके लिए mains के लिए बना रहे हैं। mains एक्सक्लूसिवली हम एक सीरीज़ लॉन्च कर रहे हैं आज से। इसके अंदर हम बेसिकली आपके करंट अफेयर्स को कंप्लीट करवाएंगे। इसके अलावा कुछ क्वेश्चन पेपर्स को भी, जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स हैं उनको साथ में लिंक करते हुए, इसके साथ ही हम कुछ आंसर राइटिंग से रिलेटेड वीडियोज़ भी आपको यहाँ पे पब्लिश करेंगे, जिसमें कुछ आंसर राइटिंग से रिलेटेड जो भी टिप्स हैं जो हम बता सकें। तो friends this is about the mains, जो हम mains का जो कोर्स है इसके अंदर हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें फ्रेंड्स mains के लिए, वो अगर हम प्रेजेंटली बात करें तो आज सिक्सटी डेज जो mains का टाइम बच रहा है, सिक्सटी डेज के आसपास mains का टाइम है। तो इन सिक्सटी डेज में किस टाइप से एग्जाम को अप्रोच करें जिससे हम मैक्सिमम जो स्कोर है वो गेन कर सकें। और मैक्सिमम स्कोर की वजह mains का जो स्कोर है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स आपके जो सिलेक्शन के लिए, कि आप, आपको अच्छी रैंक अगर इम्प्रूव करनी है तो mains का में जो मार्क्स हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो रोल प्ले करते हैं। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए फ्रेंड्स डायरेक्टली हम स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो फ्रेंड्स अगर हमारा जो टारगेट होना चाहिए इन सिक्सटी डेज में, अगर हम टारगेट की बात करें तो हमारा जो बेसिक टारगेट है वो होना चाहिए कि हम कैसे ना कैसे जो पेपर है उसको कंप्लीट करें। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो पेपर को कंप्लीट नहीं कर पाते हैं। टेन टू फोर्टीन क्वेश्चन ही एक जो रियल जब एग्ज़ाम होता है उसका जो रियल एग्ज़ाम का जो रियल प्रेशर है उसके टाइम में टेन टू फोर्टीन क्वेश्चन ही कंप्लीट कर पाते हैं। दूसरा एक रीज़न और है कि आपको जब जीएस के जो पेपर्स देने होते हैं तो back to back six hours आपको कंटिन्यू राइट लिखना होता है। तो उस वजह से भी बहुत सारे बच्चे जो लैक ऑफ प्रैक्टिस की वजह से क्वेश्चन पेपर्स को कंप्लीट नहीं कर पाते हैं। तो आप सबसे पहले हमारा जो मेन टारगेट है वो कंप्लीट जो हमारे जितने भी पेपर्स हैं उनको कंप्लीट करने का टारगेट होना चाहिए। फ्रेंड्स हम बात करें अगर टारगेट को कंप्लीट कैसे होगा, अगर आपने कोई भी इंस्टीट्यूट की टेस्ट सीरीज ज्वाइन की है तो उस टेस्ट सीरीज को सबसे पहले कंप्लीट करना ऑन टाइम। बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये प्रॉब्लम रहता है कि वो सोचते हैं कि हम जो fifteen days before the exam हम कंटिन्यू टेस्ट लिखेंगे और हमारी राइटिंग प्रैक्टिस हो जाएगी, या हम writing practice only fifteen days before the exam he start करेंगे, उससे पहले हम जितना नॉलेज गेन करें वो कर लें। तो फ्रेंड्स ये मिस्टेक मत करना आप। आप अगर आपको mains को अच्छे मार्क्स के साथ क्लियर करना है तो उसके लिए आपको, अगर आपको इंटरव्यू के लिए जाना है तो ये श्योर है कि आपको पहले से ही प्रैक्टिस रखनी है, क्योंकि इस टाइम में जो बच्चे जो जिस टाइप से एग्जाम्स लिख रहे हैं वो काफ़ी अच्छे से पहले से प्रैक्टिस करके लिख रहे हैं। और दूसरी बात करें हम प्रैक्टिस की कि हमको कितनी बार प्रैक्टिस करना है, कितनी बार रिवीजन करना है। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें बेसिकली आपको हर एक टॉपिक के ऊपर, जैसे सब टॉपिक है, जैसे हम बात करें कि जी एस वन के अंदर, जी एस वन के अंदर सोसाइटी भी है, हिस्ट्री का भी जो ऑल फोर सेक्शंस हैं, ऑल फाइव सेक्शन है, वर्ल्ड हिस्ट्री भी है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि इसके अंदर ज्योग्राफी भी है, तो फ्रेंड्स इसके अलावा कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो हमारे प्रीलिम्स से रिलेटेड नहीं है, लाइक द ग्लोबलाइजेशन है, कम्युनलिज्म है, रीजनलिज्म है, तो ऐसे कुछ टॉपिक्स हैं। इसके अलावा हम हिस्ट्री में बात करें तो कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जैसे कि पर्सनैलिटी वाला जो टॉपिक है, जैसे लास्ट ईयर 2022 में जो महात्मा गांधी से रिलेटेड एक क्वेश्चन था कि उसके अंदर पूछा कि महात्मा गांधी ने जो N C M non cooperation movement और सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट में क्या क्या कंस्ट्रक्टिव वर्क किए थे, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन था। तो इस टाइप के कुछ टॉपिक्स हैं जो हमारे प्रीलिम्स में नहीं होते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा जो टारगेट होना चाहिए वो होना चाहिए कि हर जो ये सब टॉपिक हैं, हर पेपर के अंदर चार से पाँच सब टॉपिक हैं। जैसे हम बात करें जी एस टू की, जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन अलग है, इसके अलावा दूसरे जो कंपैरिजन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन डिफरेंट है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि जो एन जी ओज़ का रोल है वो डिफरेंट है और हमारा जो इंटरनेशनल रिलेशन वो डिफरेंट है। तो ऐसे जो थ्री फोर हमारे जो सब टॉपिक्स हैं इनके ऊपर कम से कम हम दो फुल लेंथ टेस्ट लिखें। किसी भी कोचिंग का आप टेस्ट को लिख सकते हो और कम्प्लीटली टाइम बाउंड में लिखो। बहुत सारे बच्चे ऐसे बहुत सारी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में टेस्ट लिखने के लिए जाते हैं, बट वो टेस्ट थ्री आवर्स का ना लिख के वो सिक्स आवर का लिख के आते हैं, क्योंकि अब आप जब रियल एग्जाम के अंदर तो आपको थ्री आवर्स ही हैं, एक क्वेश्चन के लिए सेवन टू एट मिनट या एट टू नाइन मिनट इतना ही टाइम है लिखने के लिए। तो अगर आपको क्वेश्चन पेपर को कंप्लीट करना है विद द क्वालिटी आंसर के साथ, तो फ्रेंड्स उस इस टाइप की आप अप्रोच कंटिन्यू रखें। इसके बाद अगर हम रिवीजन की बात करें तो फ्रेंड्स आपको रिवीजन मिनिमम टू टाइम्स आपको कंप्लीट करना होगा, आपके जीएस पेपर का भी, ऑल फोर जीएस पेपर, इसके अलावा आपको अपने ऑप्शनल का भी। और फ्रेंड्स आप हर संडे को एक आप ऐसे लिखिए, आप मिनिमम अगर आपने नाइन टू टेन ऐसे या फाइव टू सेवन ऐसे भी आपने मिनिमम लिख लिए हैं, लगभग लगभग हर टॉपिक से लिखिए आप। जैसे आप एजुकेशन पे लिखिए, वुमेंस पे लिखिए, सोसाइटी पे लिखिए, इसके अलावा फिलोसफिकल टॉपिक्स भी लिखिए, उसके ऊपर भी ऐसे लिखिए, क्योंकि फिलोसफिकल टॉपिक्स तो इस टाइम काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। लास्ट ईयर तो इस तरीके से हुआ था कि फिलोसफिकल टॉपिक एक सेक्शन के अंदर से फिलोसफिकल टॉपिक्स ही थे। तो फ्रेंड्स इसके अलावा अगर हम बात करें कि डेली टारगेट्स को और डेली की डेली वे में आपको कैसे करना है, रोज़ के रोज़ आप कम से कम है चार से पाँच क्वेश्चंस को डेली लिखिए, जो भी आप रीड कर रहे हो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस क्वेश्चंस को आप कहीं से भी ले सकते हो। लाइक द आप अगर आप कोई भी जो ऑनलाइन आजकल ऑनलाइन हर इंस्टीट्यूट अपना जो डेली क्वेश्चन एंड आंसर का जो सीरीज चलाता है वहाँ से आप ले सकते हो। तो डेली आप क्वेश्चंस लिखिए। इसके अलावा आप कोई क्वेश्चन बैंक सीरीज़ खरीद खरीद लीजिए मार्केट में, तो वहाँ से आप डेली चार पाँच क्वेश्चन को प्रैक्टिस करें। अगर हम चार पाँच क्वेश्चंस की बात करें तो फ्रेंड्स अगर बात है कि टेन मार्क के क्वेश्चन को अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो मिनिमम आप सिक्स टू सेवन मिनट के अंदर लिखिए। और अगर आप फिफ्टीन मार्क्स के क्वेश्चन को अगर आप लिख रहे हो तो कम से कम आठ से नौ, नौ मिनट के अंदर आप क्वेश्चन को कंप्लीट कीजिए। फ्रेंड्स, टाइम बाउंड मैनर में आप अगर क्वेश्चंस को लिखोगे तो ये आपको एग्जाम में भी हेल्प करेगा, क्योंकि अगर आप टाइम बाउंड के अंदर नहीं लिखोगे तो आपको एग्ज़ाम के अंदर नहीं हेल्प करने वाला है। तो इस सिंपल और स्वीट जो बात है वो ये है कि आप एक अपनी नोटबुक मार्केट से ख़रीदिए, उसके अंदर। और फ्रेंड्स एक और इम्पोर्टेंट बात है, अगर आप आंसर लिख रहे हो, आप नोटबुक जब भी, जो भी मार्केट से ख़रीद की या जो भी नोटबुक है या ब्लैंक पेपर्स हैं जहाँ पे आप लिख रहे हो, तो फ्रेंड्स दोनों साइड जो मार्जिन है वो छोड़ के जो प्रॉपर यूपीएससी का जो पैटर्न होता है उसी टाइप से आप अप्रोच कीजिए एग्जाम को, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो वो लाइन क्रॉस करके अपना आंसर लिख देंगे। फिर उसके बाद में आजकल आपने देखा होगा कि यूपीएससी के द्वारा बहुत सारे स्टूडेंट्स के जो मार्क्स हैं जो रिड्यूस किए जा रहे हैं। कुछ स्टूडेंट्स तो ऐसे भी हैं जिनके ट्वेंटी मार्क्स तक भी यूपीएससी ने रिड्यूस किए हैं ओवर राइटिंग की वजह से, इंक का चेंज करने की वजह से एग्ज़ाम के अंदर। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं। आपका वर्ड लिमिट है जो भी क्रॉस नहीं करना चाहिए। वर्ड लिमिट मैक्सिमम अगर आपका टू फिफ्टी का है तो आप टू फिफ्टी के आसपास ही ख़त्म करने की कोशिश कीजिए फ्रेंड्स। तो ये हमारा टारगेट होना चाहिए। डेली चार से पाँच आप क्वेश्चन पे जब क्वेश्चन क्वेश्चंस को आप लिखोगे और टाइम बाउंड मैनर में लिखोगे तो फ्रेंड्स अगर आप देखो कि सिक्सटी डेज हैं, अगर आप सिक्सटी डेज में डे, डेली फाइव क्वेश्चंस को लिखोगे तो आप देख लीजिए आपने खूब सारे क्वेश्चन पेपर्स को आप प्रैक्टिस कर चुके होगे। तो friend this is all about the, ये हमारा टारगेट होना चाहिए। अब हमको अप्रोच कैसे करना है उसके बारे में अगर हम देखें तो हमारा अप्रोच का जो फॉर्मूला है, जो जो भी कॉन्सेप्ट है वो सिंपल है कि सबसे पहले आपको सिलेबस का पता होना चाहिए अच्छे से, क्योंकि प्रीलिम्स का जो सिलेबस है तो ओपन है, वो तो कम्प्लीटली सेवन टू पॉइंट्स हैं उसके अंदर में। इसके अलावा वहाँ पे अगर आप प्रीलिम्स का एग्ज़ाम लिखने जा रहे हो तो वहाँ पे आपका सिंपल है कि राइट एंड रॉन्ग वाला कॉन्सेप्ट है कि ये स्टेटमेंट राइट है या रॉन्ग है, बस वो वाला कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे आपको जो आंसर लिखना है उसके अंदर क्वालिटी आंसर लिखना है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो जब सोचते हैं तो ओशियन के काइंड सोचते हैं, जब बट उन पेपर जब स्ट्रक्चर वे में आंसर उनको लिखना है तो क्वालिटी आंसर नहीं लिख पाते हैं। तो इसके लिए आपको अगर आप क्वालिटी आंसर लिखना है, क्योंकि बेसिकली जो आपका जितना भी नॉलेज है किसी टॉपिक से रिलेटेड, वो नॉलेज आपका चेक होगा ऑन पेपर। उन दो पेजेज में आपने किस टाइप से स्ट्रक्चर वे में, जैसे ग्लोबलाइजेशन का टॉपिक कोई टॉपिक है, जैसे कॉर्पोरेट गवर्नेंस का कोई टॉपिक है या कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का कोई टॉपिक है, तो उसको आप उन टू पेजेज में किस टाइप से आप अप्रोच किए हो, किस टाइप से आप लिखे हो, स्ट्रक्चर आंसर आपका कितना क्वालिटी वाला है, उसी से आपका जो मार्क्स हैं वो डिसाइड होंगे, उसी से आपका आप mains क्लियर करोगे या नहीं करोगे वो डिसाइड होगा। आपका नॉलेज कितना है वो इम्पोर्टेंट नहीं है फ्रेंड्स। उस टाइम बाउंड मैनर में उन टू पेजेज में आप कितना अच्छा परफॉर्म करते हो और परफॉर्म किस टाइप से करोगे, क्योंकि अगर, अगर आप अच्छी प्रैक्टिस करके जाओगे तो अच्छा परफॉर्म करोगे। अगर हम बात करें फ्रेंड्स तो इसके लिए आपको क्या करना है कि सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को आप अच्छे से देखना है। इसके लिए आपको और सिलेबस के हर एक सब टॉपिक से, अगर हम सब टॉपिक की बात करें जैसे पर्सनैलिटीज वाला क्वेश्चन है तो बहुत बार इस टॉपिक से क्वेश्चन लगभग लगभग श्योर है। बीच में टू थाउजेंड ट्वेंटी और नाइनटीन के आसपास एक दो बार इसमें क्वेश्चन नहीं आया था। उसके अलावा इस टॉपिक से क्वेश्चन जो कंटिन्यू आ रहा है, अगर इसी से नहीं आएगा तो और कोई टॉपिक से आएगा। तो अगर हम पर्सनैलिटीज़ की बात करें तो फ्रेंड्स आपने देखा होगा हमने अब गांधी जी का जो क्वेश्चन है वो डिस्कस किया है कि गांधी जी क्वेश्चन से पूछे। इससे पहले सुभाष चंद्र बोस और गांधी जी के बीच में डिफरेंस को एक बार कंपेयर करवा लिया था। इसके अलावा अगर हम बात करें कि इससे पहले और भी बहुत सारी पर्सनैलिटीज़ के बीच में कंपैरिजन हुआ है, तो आपको इस टाइप से जब आप अप्रोच रखो तो आपको पता होना चाहिए कि हमको बेसिकली किस टाइप से अप्रोच रखनी है। इसके अलावा सैलिएंट फीचर और आर्ट फॉर्म्स की बात करो तो बहुत सारे बच्चे इसके अंदर जो मेडिवल हिस्ट्री है और एंशिएंट हिस्ट्री है उसको रीड करने के लिए बैठ जाते हैं। फ्रेंड्स उस टाइप का क्वेश्चन पेपर नहीं आ रहा है आजकल। आजकल बेसिकली आर्किटेक्चर से रिलेटेड, फिलोसफी से रिलेटेड क्वेश्चंस काफ़ी आ रहे हैं मेंस के अंदर में। अगर हम आर्ट एंड कल्चर और इन सब टॉपिक्स की बात करें, जैसे फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि 2020 में रॉक कट आर्किटेक्चर से क्वेश्चन था, फिर पाला एम्पायर का बुद्धिज्म में क्या रोल था, इंडियन फिलोसफी का क्या रोल था, इस टाइप के क्वेश्चन थे। उससे पहले गंधारा आर्ट के ऊपर एक क्वेश्चन था सैलिएंट फीचर ऑफ आर्ट में। उस उसी से पहले एक वन टू ईयर बैक एक क्वेश्चन था कि चाइनीज़ और अरब से जो ट्रैवलर्स आए उनका क्या रोल रहा। और चैतन्य महाप्रभु का एक क्वेश्चन था 2018 में या 19 में। तो फ्रेंड्स इस टाइप के क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करना है कि किस टाइप के क्वेश्चंस हैं जो प्रीवियस ईयर में आए हैं। अगर हम रोल ऑफ वुमेन की बात करें तो इस टाइप के क्वेश्चंस का आपका जो भी डाटा है, जो भी आपका फैक्ट्स हैं वो ऑलरेडी आपके पास होने चाहिए। इसके अलावा आपको आंसर में कौन से एस डी जी गोल्स हैं, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं जो आपको लिखने हैं। ग्लोबलाइजेशन की आपको डेफिनेशन अच्छे से पता होनी चाहिए। फ्रेंड्स अगर हम ग्लोबलाइजेशन की बात करें तो लास्ट ईयर भी ग्लोबलाइजेशन से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन थे। इसके अलावा सोसाइटी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सोसाइटी का पूछ लिया जाएगा कि रीजनलिज्म की वजह से जो कल्चर का असर्टिवनेस है वो इंक्रीज हो रहा है। ये इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे हैं आज से पहले यूपीएससी के पेपर्स में, जो मेंस के पेपर्स हैं उनके अंदर आए हैं इस टाइप के क्वेश्चंस। और अगर आप इन हर जब सब टॉपिक है इसके ऊपर थ्री टू फोर पेजेस अपने जो नोट्स हैं वो प्रिपेयर कर लोगे तो फ्रेंड्स जो आपका टाइम कंज्यूमिंग है, जो एग्जाम के अंदर टाइम कंज्यूमिंग है, सपोज करो आपको सेवन या एट मिनट के अंदर एक क्वेश्चन को लिखना है, सेवन और एट के मिनट के अंदर आपको कोई क्वेश्चन को लिखना है तो वहाँ पे सोचने का टाइम ज़्यादा नहीं है, सोचने का टाइम मिनिमम एक मिनट है, क्योंकि आपको क्वेश्चन को भी कंप्लीट करना है, आपको फाइव टू सिक्स मिनट तो उस क्वेश्चन को कंप्लीट करने में लगेगी। तो और आप जब एग्ज़ाम लिखने जाते हो तो एग्ज़ाम का प्रेशर आपको अलग से कंप्लीट करने का, इसके अलावा वहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कम्प्लीटली डिफरेंट होता है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि इस टाइम तो जो सितंबर में एग्ज़ाम हो रहा है तो जो दिल्ली में जो क्लाइमेट है वो सही रहेगा, दिल्ली में जो वेदर है वो सही रहेगा। अगर हम बात करें कि अगर ये यही जो एग्ज़ाम है वो जनवरी में जब होता है तो विंटर की वजह से जो लिख पाना वो काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। इसके अलावा बात करें फ्रेंड्स जी एस टू की, तो जी एस टू में रोल ऑफ सिविल सर्विस का आपको पता होना चाहिए। इसके बारे में आप एग्जाम्पल्स हैं पहले से प्रिपेयर कर लो, आप अपनी एक पर्सनल नोट नोटबुक तैयार कर लो जिसके अंदर G S one, G S two, G S three और जी एस फोर इससे रिलेटेड जो भी एग्जाम्पल्स हैं, डाटाज हैं, फैक्ट्स हैं, स्कीम्स हैं, जब भी आप कंटिन्यू इन सिक्सटी डेज में जो प्रैक्टिस करो उनको आप उन नोटबुक के अंदर नोट डाउन कीजिए। रोल ऑफ एन जी ओ है तो एन जी ओ से रिलेटेड जो भी आपको रोल्स हैं वो पहले ही पता होना चाहिए। जैसे पी यू सी एल है, पी यू सी एल के बारे में आपको पता होना चाहिए, people's people's union of civil liberty ये किस टाइप से काम करता है, किन चीज़ों से रिलेटेड काम करता है। इसके अलावा कौन कौन सा एन जी ओ है जो कैसे रोल प्ले करता है। इसके अलावा हमारी एक आई बी की एक रिपोर्ट थी, वो बोलती है कि इंडिया का जो टू परसेंट ऑफ जी डी पी है वो कम, जो एन जी ओज़ की तरह कोई भी प्रोजेक्ट को रोक दिया जाता है तो उसकी वजह से कम हो रहा है। तो आप इस टाइप के जो पॉइंट्स हैं उनको लिख सकते हो अपने आंसर्स के अंदर। वुमेंस की हमने बात की, वुमेंस के लिए आपको अभी पता होना चाहिए कि ये जो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट आई है, इसके अलावा जो इसके पहले आईएमएफ की जो चीफ थी क्रिस्टा लिगार्ड, तो उन्होंने बोला था कि इंडिया की अगर जीडीपी को वुमेंस को अगर इक्वल इंक्लूसिव कर दिया जाए तो ट्वेंटी परसेंट इंडिया की जीडीपी इंक्रीज हो सकती है। तो इस टाइप के स्टेटमेंट्स आप कंक्लूजन में या इंट्रोडक्शन के अंदर जब लिखोगे फ्रेंड्स तो आपका जो मार्क्स को इम्प्रूव करने के काफ़ी अच्छे चांस हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स इसके अलावा हम जी एस थ्री में बात करें, लैंड रिफॉर्म्स के कुछ टॉपिक्स हैं, तो आपको किसी भी जो जो मॉडल किसी भी जो स्टेट के द्वारा अडॉप्ट किए गए हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। इन्वेस्टमेंट मॉडल्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, डिजास्टर से रिलेटेड आपको पता होना चाहिए। लैंड रिफॉर्म्स में आप जो भी स्टेट्स के द्वारा कुछ लैंड रिफॉर्म्स से रिलेटेड इनिशिएटिव लिए गए हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आप उनको बारे में जब आप आंसर में लिखोगे तो आपका आंसर जो दूसरों का जो एक कंप्लीट टेन थाउजेंड अगर लोग आंसर लिख रहे हैं तो टेन थाउजेंड जब लोग आंसर लिख रहे हैं तो उनके अंदर अगर आपको क्वालिटी आंसर लिखना है तो फ्रेंड्स, और एग्जामिनर का भी ऐसा है कि उसको दिन के अंदर बीस से चालीस कॉपी चेक करनी है, तो बीस से चालीस कॉपी आंसर शीट जब उसको चेक करनी है तो क्वालिटी का आंसर आपको अगर शो करना है तो आपको कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा आपको लिखना ही होगा। इसके अलावा बहुत सारे बच्चे फ्लो चार्ट भी बनाते हैं। अगर आपको अगर आपको फ्लो चार्ट एग्जाम के अंदर बनाना है तो एग्जाम के अंदर आप डायरेक्टली बनाने जाओगे तो काफ़ी टाइम कंज्यूम हो जाएगा आपका। इसके लिए अगर आपको पहले से ही प्रैक्टिस करके रखो, जब आप प्रैक्टिस कर रहे हो डेली फोर टू फाइव क्वेश्चंस को, तो वहाँ पे प्रैक्टिस कीजिए। इसके अलावा friend G S four very important role play करता है, लाइक द एसे जिस टाइप से रोल प्ले करता है आपको स्कोर को इम्प्रूव करने में, तो आपको एग्जाम्पल्स बहुत सारे पता होना चाहिए जो आपने न्यूज़पेपर में या बुक्स की रीडिंग के थ्रू आपने गेन किए हैं। जैसे अभी हम प्रेजेंटली बात करें, अभी अगर हम प्रेजेंटली बात करें फ्रेंड्स, तो अभी अभी रिसेंटली जो आसाम के अंदर फ्लड आई तो वहाँ पे एक आई ए एस ऑफिसर है कीर्ति जल्ली, वहाँ पे एक आई आई एस ऑफिसर है, कीर्ति जल्ली मैम है, तो उन्होंने जिस टाइप से जो रोल प्ले किया वहाँ पे जो अकाउंटेबिलिटी की बात है, वहाँ पे जो, जो लोगों के बीच में गए डायरेक्टली, जो फ्लड अफेक्टेड एरिया है वहाँ पे। तो फ्रेंड्स इस टाइप की जो एग्जांपल्स है जब आप आंसर के अंदर जब कोट करोगे तो वो आपके आंसर को काफ़ी अच्छा बनाते हैं, क्वालिटी आंसर आपको बनाते हैं। मोरल थिंकर्स और फिलोसफर्स के बारे में जो भी टॉपिक्स हैं उनके बारे में आप अपने थ्री फोर नोट्स बना लोगे। फिलोसफर इसके रिलेटेड जैसे स्वामी विवेकानंद से एक बार क्वेश्चन आया था लास्ट ईयर ट्वेंटी वन में, ट्वेंटी वन के मेन से। इस हर साल में जो जी एस फोर में है जो थ्री टू फोर क्वेश्चन हैं इन और इनका आपको जो है ना, जब आप फिलोसफर्स, मोरल थिंकर्स इन सब के बारे में रीड करते हो तो आपका जो ऐसे के अंदर भी आप इन सबको यूज़ कर सकते हो, तो आपको डायरेक्टली प्लस इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं बेनिफिट मिलता है इस, इस टाइप से रीड करने का। इसके अलावा हम जी एस थ्री की बात करें तो देखो एक फैक्चुअल क्वेश्चन था एस फोर हंड्रेड पे लास्ट ईयर, एस फोर हंड्रेड पे। तो इस टाइप के क्वेश्चंस अगर आपको याद हैं, अगर आपकी जो करंट अफेयर बुकलेट है जो भी आप रीड करोगे, इसके अलावा हम यहाँ पे आपका जो ये मेन सीरीज़ है इसके अंदर कम्प्लीटली करंट अफेयर का भी कम्प्लीटली हम कंप्लीट करवाएंगे आपके सभी टॉपिक से रिलेटेड, और उनमें backward plus as well as the forward linkage भी स्टेब्लिश करवाएंगे कि उस टाइम में क्वेश्चन किस टाइप से आ, आ सकता है इसके अंदर में। तो फ्रेंड्स बात करें एस फोर हंड्रेड का जो, जो क्वेश्चन था, उस एस फोर हंड्रेड के क्वेश्चन के अंदर बेसिकली ये था कि आपको फैक्चुअल डाटा लिखना था, कंपैरिजन वहाँ पे था, और आपको फैक्ट अगर आपने एग्जाम में याद किया है कम्प्लीटली, आपने अच्छे से उसको, उसके बारे में प्रैक्टिस किया है, तो आप एग्जाम में जो टाइम कंज्यूमिंग नहीं हो पाएगा आपके लिए और आप उसको काफ़ी अच्छे से लिख लोगे। इसी टाइप से जी एस टू में कॉन्स्टिट्यूशनल मोरलिटी के ऊपर एक क्वेश्चन था last year, earn with learn इस टाइप से भी एक क्वेश्चन था, उसमें कुछ गवर्नमेंट स्कीम्स का कुछ पूछा था। तो इस टाइप के जो क्वेश्चन हैं फ्रेंड्स ये शो करते हैं कि आपको बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको अच्छे से आप प्रैक्टिस करके जाओगे तो आप एग्जाम में आपको ज़्यादा जो टाइम कंज्यूमिंग नहीं रहेंगी ये सब चीज़ें। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें क्वालिटी आंसर की, तो quality answer is so much important. अगर आप फ्रेंड्स आप देखिए कि ट्वेंटी क्वेश्चंस आपके पास में, अगर आप ट्वेंटी क्वेश्चंस में ट्वेल्व आंसर या फोर्टीन आंसर क्वालिटी आंसर लिखते हो, उसके बाद में कुछ एवरेज या टू थ्री टू आंसर्स को आप ही बिलो एवरेज या नॉर्मल आंसर्स की तरह लिखते हो, तो आपका जो स्कोर है वो हंड्रेड के आसपास आराम से आ जाएगा। हंड्रेड प्लस या हंड्रेड के आसपास आने में कोई ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि फ्रेंड्स मोर इम्पोर्टेंट ऐसा ही है कि जीएस के अंदर आपका स्कोर है वो काफ़ी अच्छा आना चाहिए। तो इसके लिए आप सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि रेदर देन आप कि ज़्यादा से ज़्यादा रीड कर लूँ, ज़्यादा से ज़्यादा बुक को रीड कर लूँ, अगर आपको क्वालिटी आंसर लिखना है तो फ्रेंड्स जब डेली आप जो चार से पाँच क्वेश्चंस को आप लिखोगे, जो डेली प्रैक्टिस करनी है आपको इन सिक्सटी डेज में, उन डेली के डेली उन क्वेश्चंस को जब प्रैक्टिस करनी है तो उसके अंदर आप क्वालिटी क्वालिटी वे में आंसर लिखने की कोशिश कीजिए। आप क्वालिटी आंसर के लिए ये नहीं है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा रीड करना है, उसके लिए आपको क्वेश्चन के अंदर डायरेक्ट लिंकेज आपका इस्टेब्लिश कीजिए। कमेटी के बारे में लिखिए, कोई पर्सनैलिटीज़ का एग्जाम्पल देना चाहते हो आप, फ्लो ऑफ राइटिंग आपका अच्छा होना चाहिए, डाटा और फैक्ट्स आपके सही होने चाहिए और जो क्वेश्चन की जो डिमांड है उसको फुलफिल करे। कई बार बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं कि जिनको क्वेश्चन में कुछ पूछा है और वो उनका जो आंसर होता है उसका कोई लिंकेज नहीं होता क्वेश्चन के साथ में, तो उस टाइप का आप कभी ना किए। जो डिमांड ऑफ क्वेश्चन है उसको इम्प्रूव कीजिए। उसको इम्प्रूव करोगे तो कम मिनिमम आपका एक मार्क है जो इंक्रीज होगा। अगर आपका कोई क्वेश्चन है उसके अंदर अब ओनली आपके फाइव मार्क्स आ रहे हैं, अगर आपका वहाँ पे सिक्स मार्क आते हैं तो फ्रेंड एक क्वेश्चन के अंदर अगर आपके सिक्स मार्क आते हैं और सपोज कीजिए आप एक पेपर के अंदर टेन क्वेश्चंस को आप लिखते हो क्वालिटी आंसर के रूप में और आपका एक मार्क्स इंप्रूव होता है तो फोर क्वेश्चंस के अंदर आपके फोर्टी मार्क्स होते हैं फ्रेंड्स। वो फोर्टी मार्क्स में आपकी ओवरऑल अगर आप कट ऑफ से फोर्टी मार्क्स ऊपर देखो तो अगर आप सपोज कीजिए कट कट ऑफ है सेवन सिक्सटी और अब आपके अगर फोर्टी मार्क्स एक्स्ट्रा होने की वजह से एट हंड्रेड मार्क्स आ जाते हैं तो फ्रेंड्स अगर आपके एट हंड्रेड मार्क्स हैं, यहाँ पे forty marks above than the cut off हैं, तो आपकी जो सर्विस एलोकेशन है उसमें काफ़ी अच्छा रोल प्ले करेगा आपका जो आप आप कभी भी आप इन सब चीज़ों को देखना कि जैसे ओवरऑल जो मार्क्स हैं, जो कट ऑफ मार्क्स है उससे forty marks above than the काफ़ी अच्छी सर्विस मिल जाती है। तो friend this is all about the quality answers, किस टाइप से हमको अप्रोच करना है ये सब हम मैंने आपको बताया। अब हम कल कल से या आज से हम फर्स्ट जो वीडियो है उसको रिलीज़ कर देंगे। अब करंट अफेयर से रिलेटेड हमारा ये कोर्स है जो हम लॉन्च कर रहे हैं, जिसके अंदर हम क्वेश्चंस को भी आपको प्रैक्टिस करवाएंगे। तो friend this is all about this question. आप डेली प्रैक्टिस कीजिए, डेली अपने आंसर लिख दिए। इसके अलावा आप हमको हमारे जो आपके जो आंसर्स हैं वो आप हमको सेंड भी कर सकते हो कि आपने जो भी आंसर लिखा है वो हमको सेंड कीजिए। आप हमारी मेल आईडी है, हम टेलीग्राम ग्रुप में आपको मेल आईडी मिल जाएगी, आपको अपने आंसर सेंड कीजिए, अपना ऐसे हमको सेंड कीजिए कोई, तो आपको जो भी आपको सेंड करना है आप हमको सेंड कीजिए। तो friend this is all about this how to approach the mains twenty twenty two. तो thank you friends, thank you very much.